नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं मैं। मेरा नाम आलोक है और आज जो वीडियो लेकर आया हूं वो कमर चीमा जी का है। चीमा जी जाकिर नाइक का अपोज कर रहे हैं भाई। तो जाकिर नाइक पर उनको नाराजगी है कि भाई मीडिया, Pakistani Media इतना Soft क्यों? अब इसकी थ्योरी बताऊंगा मैं। टाइटल है Why Pakistani Media is Soft with Zakir Naik, Malaysian PM gives lesson to Pak PM stop corruption. अच्छा जी, चलिए देखते हैं कि भाई चीमा जी क्या कह रहे हैं।
मेरा एक इम्पॉर्टेंट सवाल है पाकिस्तान के मीडिया से कि पाकिस्तान का मीडिया इतना फ्रेंडली क्यों है ज़ाकिर नाइक से? अगर आप ये देखें कि एक ऐसा शख्स जो सिंपथाइज़र हो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस की लीडरशिप का, एक ऐसा एक ऐसा शख्स जो सिंपथाइज़र हो मिसोजिनी का, मिसोजिनिस्टिक एटीट्यूड का, एक ऐसा शख्स जो सिंपथाइज़र हो और ये जान रहा हो आ, कि उसने यंग बच्चियों के साथ, आ, जिसे वो कहते हैं ना अंडर एज लड़कियों को प्रॉपरली ट्रीट नहीं किया, आ, उनको वो रिस्पेक्ट नहीं दी जो कि किसी मुआशरे में होती है, तो मीडिया क्यों उस पर नहीं बोल रहा? वो शख्स पहले इस्लामाबाद में था, वज़ीर आज़म से मिला, स्पीकर नेशनल असम्बली से मिला, फिर वो कराची चला गया, वहाँ पे भी वो तमाम गवर्नर हाउस में जाके बैठा है। क्वेश्चन ये है कि ऐसा क्या है उसमें कि हुकूमत पाकिस्तान हर चीज़ को बर्दाश्त करने को तैयार है? क्यों हुकूमत ये समझती है, क्यों हुकूमत ये समझती है कि एक ऐसे फंडामेंटलिस्ट को पाकिस्तान की यूथ से जो है वो इंट्रोड्यूस कराना ज़रूरी है? एंड then media ने ये क्यों सवाल नहीं किए? मीडिया क्यों टफ क्वेश्चंस नहीं कर रहा? मीडिया ने क्या उसे क्वेश्चन किए हैं कि टीटीपी तहरीक तालिबान पाकिस्तान जो है, जो कि दहशतगर्द जमात है, जो रियासत पाकिस्तान पे हमले कर रही है, उसके बारे में कोई comment करे? मीडिया ने कोई सवाल नहीं किया। मीडिया को पूछना चाहिए था, मीडिया को पूछना चाहिए था कि जो दहशतगर्द जमातें पाकिस्तान पे हमले कर रही हैं उनके बारे में आपका क्या व्यू है, तो हमें पता चलता कि भाई ये शख्स जो है इसकी क्या कंट्रीब्यूशन है, ये पाकिस्तान में अमन के हवाले से क्या कर रहा है, या जो पाकिस्तान को ख़तरात लाहक हैं, जो पाकिस्तान को जो चैलेंजेस लाहक हैं, उस हवाले से ये शख्स की क्या कंट्रीब्यूशन है। अगर उस उस शख्स की कंट्रीब्यूशन ये है कि वो आया है पाकिस्तान में, और अब क्वेश्चन ये है कि ऐसा सिंपथाइजर को पाकिस्तान की अवाम के सामने क्यों क्यों लेके आया जा रहा है? देखिए, पाकिस्तान को किस चीज़ से ख़तरा है? पाकिस्तान को एक्सट्रीमिस्ट सोच से ख़तरा है ना, तो क्यों मीडिया सवाल नहीं करता? क्यों मीडिया फ्रेंडली मैच खेलता है? हम भारत में तो कहते हैं जी गोदी मीडिया, फलां जगह तो जनाब वो मीडिया ऐसे बड़ा साइलेंट सा मीडिया बोल रहा है जी।
नहीं तो Pakistani Media को या पाकिस्तान को लोगों को रेडिकलाइजेशन से कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्या चीमा साहब आप ये कहना चाहते हैं कि पाकिस्तान के लोग रेडिकलाइज नहीं है? पाकिस्तान का पूरा समाज रेडिकलाइज्ड है। आप एक दो परसेंट छोड़ दो, 99 परसेंट, नाइनटी एट, नाइनटी नाइन परसेंट लोग रेडिकलाइज्ड हैं। यहूदियों से नफरत, हिंदुओं से नफरत, भारत से नफरत। अगर रेडिकलाइज नहीं होते, कई जनरेशन्स आपने रेडिकलाइज की हैं। अगर रेडिकलाइजेशन नहीं होती तो आपकी टेक्स्ट बुक में हिंदुओं के खिलाफ हेट नहीं पढ़ाया जाता, माइनॉरिटीज के खिलाफ कंटेंट को बढ़ा नहीं दिया जाता आपके टेक्स्ट बुक्स में। ये कोई नई बात नहीं है पाकिस्तान के लिए, इसलिए पाकिस्तान की मीडिया को सब कुछ नॉर्मल लग रहा है, इसमें क्या प्रॉब्लम है? इसकी एक ज़ाकिर नाइक को लेकर मेरी एक अलग थ्योरी है, मैं वो लास्ट में बताऊंगा। सोचिएगा, अगर पाकिस्तानी आईएसआई के लोग मुझे देख रहे हैं या पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट के लोग मुझे देख रहे हैं, तो एक मैं बस यूं ही एक थ्योरी दूंगा, उस पर आप लोग गौर करिएगा, ठीक है। तो बाकी जो है, मुझे लगता है कि ज़ाकिर नाइक की वजह से Pakistani Media तो उसको हीरो के तौर पर इसलिए पेश कर रही है क्योंकि भाई एक तो वो भारत से भागा हुआ है और भारत से उसको चिढ़ है, दूसरा वो मुसलमानों का हीरो है, तो उसने तो हजारों लोगों को कन्वर्ट किया है। इससे बड़ी चीज, इससे बड़ी अचीवमेंट और क्या चाहिए? तो चाहिए इससे बड़ी अचीवमेंट पाकिस्तान के लिए? बस ये दो अचीवमेंट बहुत है।
उसने तो कुछ किया ही नहीं है, हुकूमत से टफ सवाल नहीं करते। क्या ऐसे उलमा जो कि पाकिस्तान में आए हैं, क्या हमारा हक नहीं बनता कि उनसे पूछें कि जो पाकिस्तान की फ़ौज, पाकिस्तान की पुलिस, पाकिस्तान की अवाम पे जो दहशतगर्द जमातें हमले कर रही हैं, उसके बारे में सर आपका व्यू क्या है? क्या हमारे मीडिया को तो उससे सवाल करना चाहिए। मैं चाहता हूं कि पाकिस्तान के लिबरल मीडिया को मिलना चाहिए था उनके, अगर कोई थोड़ा बहुत लिबरल मीडिया है, डिजिटल मीडिया के लोगों को मिलना चाहिए और पूछना चाहिए था। देखिए, मुझे इस चीज़ का पता है कि मजहबी स्कॉलर्स के बारे में बात करना इंतहाई मुश्किल काम है, और मैं भी समझता हूँ इस चीज़ को कि मैं कुछ ऐसे सवाल उठाना चाहता हूँ, ऐसे क्वेश्चंस रेज करना चाहता हूँ जिन क्वेश्चंस में जानने का आंसर मौजूद है, जिसमें यह है कि हम जानना चाहते हैं, हम समझना चाहते हैं, हम हमारा कोई कोई टारगेट नहीं है, हमें कोई किसी से कोई परेशानी नहीं है, लेकिन क्वेश्चन ये है कि क्यों हम ये चाहते हैं। उस बंदे से सवालों के जवाब पूछने चाहिए ना हमें, हमें उनसे जानना चाहिए कि डॉक्टर डॉक्टर साहब आपकी क्या कंट्रीब्यूशन है आलम इस्लाम के अंदर। जिहाद किसे आप कहते हैं, या जिहाद की डेफिनेशन आपके हवाले से क्या है, या मुसलमान जो हैं वो आजकल पिस रहे हैं, उस पर आपकी क्या डेफिनेशन, आपने क्या scholarship किया है, क्या लिखा है, आपकी एकेडमिक कंट्रीब्यूशन क्या है।
हमने एक ऐसे शख्स को अवाम के सामने एक्सपोज कर दिया है, वो जो बोल रहा है लोग समझ रहे हैं ठीक है, यानी कि हम आ, हम हम ज़ाकिर नाइक का व्यू नहीं समझ सकेंगे कि उनका दहशतगर्दी के हवाले से क्या व्यू है। मैं समझता हूँ उनसे फतवे लेने चाहिए पाकिस्तान को, हमें पता चले कि ये टीटीपी के बारे में क्या फतवा रखते हैं, ये अलकायदा के बारे में क्या सोच रखते हैं, ये बाकी दहशतगर्द जमातों के बारे में क्या सोच रखते हैं, ताकि हम हमें पता चले कि हम ऐसे लोगों को पाकिस्तान की अवाम से इंट्रोड्यूस नहीं करा रहे जो शख्स जो है उसके नज़रियात ऐसे हैं। मैं देख के हैरान हुआ कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने कहा है कि अब मैं उनकी वीडियोस देखता हूँ। चले वो तो ऑलरेडी मिल रहे थे, मिलने के बाद मेरा नहीं ख्याल है कि ऐसे बंदे को अवाम के सामने लेके आना चाहिए जो एक सख्त नज़रियात रखता हो। मुझे मैं आज एक इंडियन मीडिया आउटलेट पे था, C N N news eighteen पे था, वहाँ पे सवाल किया गया, मुझसे पूछा गया और C N N news eighteen ने मुझसे सवाल किया, वहाँ पे जो जर्नलिस्ट थे ज़का जैकब जो थे, उन्होंने मुझसे सवाल किया। उन्होंने कहा जी कि आप क्यों ऐसे बंदे को लेके आए हैं जो जो अलकायदा का सिंपथाइज़र है। मैंने कहा जी मैं ऐसे बंदे की कोई सपोर्ट नहीं करता। उन्होंने कहा जी वो इंडिया के अंदर जो है वो वांटेड है। तो मैंने उनको बड़ा सीधा सा जवाब दिया, मैंने कहा जी अगर वो इंडिया के अंदर वांटेड है वांटेड है तो अभी हाल ही में तो मलेशिया के वज़ीर आज़म इंडिया में आए थे, तो क्या भारत के वज़ीर आज़म ने ये सवाल किया उनके कि एक शख्स जो कि इंडिया मलेशिया में अंदर बैठा हुआ है वो भारत के अंदर वांटेड है, हमें वो बंदा दिया जाए? क्या इस मसले को टेकअप किया? मैंने ये बिल्कुल उनको कहा।
जहां तक मुझे याद है कि इस पर शायद थोड़ा बहुत उनके पीएम का बयान टाइप का भी कुछ आया था, स्क्रीनशॉट लगा देता हूं। तो अगर बयान आया था जाकिर नाइक पर मलेशिया के पीएम का जब वो इंडिया आए थे, तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं टेकअप हुआ है ना मामला। ये स्क्रीनशॉट लगाया, खबर पुरानी है जब वो आए थे तब, तो कहीं ना कहीं तो मामला टेकअप हुआ है ना। और मुझे लगता है कि चीमा जी ये आप ये पाकिस्तान के लोगों को समझने की ज़रूरत है कि जाकिर नाइक का इफेक्ट क्या होगा वो दस साल बाद पता चलेगा, अभी पता नहीं चलेगा। दूसरा कि जाकिर नाइक पाकिस्तान के पीएम से जाकर मिला, सबसे मिला, क्यों मिल रहा है वो? क्योंकि उसे अब लग रहा है कि मलेशिया में उसके लिए अब सेफ नहीं है, उसे एक सेफ हाउस चाहिए, एक सेफ जगह चाहिए, और पाकिस्तान से बेहतरीन सेफ हाउस कहां हो सकता है भाई? दाऊद इब्राहिम को भी अगर पाकिस्तान ने पनाह दी तो क्यों दी? क्योंकि उसने भारत में बम ब्लास्ट करा है, भारत का खिलाफ दुश्मन है वो, भारत को चोट पहुंचाता है। ऐसे ही जाकिर नाइक यहां से अब्सकॉन्डर है, भगोड़ा है, भारत के कानून के हिसाब से उसको भगोड़ा घोषित किया गया है, उसने ऐसे काम किए यहां पर।
और उसको पाकिस्तान में पनाह चाहिए, तो ये उसके लिए बेस बन रहा है, बेस तैयार हो रहा है, ताकि कल को अगर मलेशिया से शिफ्ट होकर जाकिर नायक पाकिस्तान आ जाए तो किसी को कोई पाकिस्तान में आपत्ति ना हो, कोई सवाल ना करे। लेकिन पाकिस्तान के लोगों, आपको अंदाजा नहीं है कि आप लोग क्या करने जा रहे हो। बाद में मत कहना कि किसी ने चेताया नहीं था। और मैं कह रहा हूं, भस्मासुर लेकर गए हो तुम लोग, और पता नहीं भस्मासुर के बारे में तुम लोगों को कितना पता है। भस्मासुर एक राक्षस था और उसने ब्रह्मा जी की तपस्या कर ली और ये कर लिया वो कर लिया, फिर बोला कि जी मुझे तो अमरत्व चाहिए। तो ब्रह्मा जी ने बोला देखो अमरत्व तो नहीं मिलेगा। तो बोला ब्रह्मा जी कि ठीक है, मैं जिसके सिर पर हाथ रखूंगा वो मर जाएगा, मैं जब तक मैं सिर्फ उसी से मरूंगा जो अपने सिर पर हाथ रखूंगा। कुछ ऐसी कहानी थी। और दूसरों को जलाकर भस्म कर देता, हाथ रखता था बंदा मर जाता था। अब सब दुनिया परेशान लगा, इसका अत्याचार बढ़ने लगा, जुल्म बढ़ने लगा, तो दुनिया परेशान, सब लोग गए भगवान शिव के पास। भोलेनाथ ने कहा कि अच्छा रुको कुछ करते हैं। फिर उन्होंने कुछ कुछ किया, लड़ाई होनी शुरू हुई, कुछ कुछ ऐसा किया कि भस्मासुर ने अपने अपने ही सिर पे अपना हाथ रख लिया, कुछ ऐसी ऐसी कहानी, वो जल के भस्म हो गया। तो वो भस्मासुर है। बाकी एक और थ्योरी है मेरी, वो मैं आगे देता हूँ।
फिर किसी ने कहा जी कि हम एक ऐसे जो है वो जमात के लीडर को इनवाइट करेंगे जो कि इंडिया पाकिस्तान ने बैन किया हो। मैंने कहा जी आप बुला लें, मुझे इससे क्या एतराज़ है अगर आप बुला लेंगे उसे तो। अगर कोई ऐसा शख्स है जो ग्लोबली डेजिग्नेटेड टेररिस्ट है तो वो जाने और इंटरनेशनल अदारे जाने, मेरा इससे क्या लेना देना है। लेकिन क्वेश्चन ये है कि दुनिया सवाल कर रही है कि ऐसा शख्स जो कि मजहबी तौर पे इस तरह के थॉट्स रखता हो, इस तरह की सोच रखता हो, क्या हमें वाकई ही उसको अलाउ करना चाहिए? और मीडिया क्यों साइलेंट है? मेरा तो सवाल ही ये है। मैं समझता हूँ मीडिया को इंतहाई टफ लाइन लेनी चाहिए थी, जो मीडिया ने टफ लाइन नहीं ली। मीडिया ने साइलेंस शो की है, मीडिया ने अपनी बाइसनेस शो की है, मीडिया ने पाकिस्तान की अवाम की रिप्रेजेंटेशन बिल्कुल नहीं की। और और इसीलिए ये बात सच है कि डिजिटल मीडिया जो है उसको वो स्पेस देनी चाहिए। वो चंद एक जो डिजिटल मीडिया के मेन लीडर हैं उनको इनवाइट किया जाना चाहिए था और पूछना चाहिए था कि सवाल करें। ये क्या बात हुई कि मेन स्ट्रीम मीडिया के सहाफ़ियों ने सवाल किए और वो सवाल किए जो कोई पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से मेरा ख्याल है कि कोई उनकी वो अहमियत नहीं थी, वो सवाल।
मतलब चीमा जी चाहते हैं कि इनको बुलाया जाना चाहिए था और ये जाकिर नायक से बात करते, पॉडकास्ट करते, ये रिप्रेजेंट करते, ये सवाल वाल पूछते। मतलब चीमा जी का ये कहने का मतलब मुझे जो समझ में आ रहा है।
वो ये हो सकता है। और बाकी नहीं, Pakistani Media में तो वही किया गया जो उनको कहा गया करने को। पाकिस्तान की सरकार ने कहा होगा, अमेरिका सॉरी आर्मी ने कहा होगा। जाहिर सी बात है जिससे भारत को चिढ़ मचेगी वो काम तो पाकिस्तानी बिल्कुल करेंगे। और जाकिर नाइक को बुला के सम्मान देना, इससे बड़ी बात क्या हो सकती है कि भारत को इससे चिढ़ मचेगी। भारत चिढ़ेगा, अरे देखो बताओ हमारे यहाँ ये एब्सकॉन्डर है, एब्सकॉन्डेड है, भगोड़ा है, क्रिमिनल है, और देखो उसको पाकिस्तान एकदम हीरो की तरह पेश कर रहा है, सम्मान दे रहा है। इससे बढ़िया बात, एक्चुअली पाकिस्तानियों की सोच इतनी हो गई है कि इससे ऊपर वो सोच ही नहीं सकते। उसकी टांग खींच दो, पाकिस्तानियों की आदत है ना टांग खींचने की, तो बेसिकली भारत की टांग खींच रहे हैं जाकिर नाइक को वो करके सम्मान देकर इतना, मतलब ये पॉलिटिक्स कर रहे हैं बिल्कुल गली मोहल्ले वाली, और यहाँ मामला कहीं ऊपर चला गया है। और पाकिस्तानियों को समझ में नहीं आ रहा है कि उन्होंने किस बला को बुलाया है तुम लोगों ने। मैं खुश पता है क्यों हो रहा हूं, मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है जिस तरह से जाकिर नाइक है ना, वो अगला डॉक्टर इसरार होगा और पाकिस्तान की बैंड बजाएगा वो, देखना। इसकी थ्योरी अभी आगे देता हूं।
वो सवाल उनको मज़ीद सख्त किए जाते, पता चलता हमें ये कहाँ पे खड़े हैं हमारे साथ, ये हमारे साथ कहाँ पे खड़े हैं और हम इनके साथ कहाँ पे खड़े हुए हैं। ये ये एक चीज़ होती है ना, मतलब ये पूरी दुनिया में ऐसे चलता है। सो मैं तो इस चीज़ को, और ख़ास तौर पे जो आ, अगर देखें इंडियन आजकल वो आज बड़ा शोर डाल रहे हैं, बल्कि इंडियन मीडिया ने तो ये भी कहना शुरू कर दिया जी वो पाकिस्तान के आर्मी चीफ से मिल रहे हैं। मैंने कहा जी वो आर्मी चीफ से अभी तक नहीं मिले और ना ही आर्मी चीफ ऐसे लोगों को मिलेंगे। क्यों मिलेंगे आर्मी चीफ? ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का एक मौक़िफ़ है, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान बुलाना चाहती है, इन्होंने बुला लिया। अमूमन गवर्नमेंट्स होती हैं वो अनपॉपुलर होती हैं, इस तरह के लोगों को बुलाती हैं, डाइवर्जन स्ट्रैटेजी होती है, ये डाइवर्जन टैक्टिक होती है, ये एक डाइवर्जन टैक्टिक है जिसको उन्होंने इस्तेमाल किया है, जिन्होंने उसको इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं ताकि लोगों को ये अटेंशन इधर उधर कर दी जाए। और इसके अलावा क्या हो सकता है? सो यहाँ पे सवाल पूछना चाहिए मेरी नज़र में कि आप बताएं कि आपका टीटीपी वो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? फिर उनसे सवाल पूछा जाना चाहिए कि एक्सट्रीमिज़म को कैसे काउंटर करना चाहिए और उनको उनकी वीडियोस दिखानी चाहिए ज़ाकिर नाइक की, जहाँ पे वो एक्सट्रीमिस्ट टेंडेंसीज को या एक्सट्रीमिस्ट एटीट्यूड्स को प्रमोट कर रहे हैं। उस पर उनसे पूछना चाहिए जो एक्सट्रीमिस्ट एटीट्यूड्स को प्रमोट करें, जो एक्सट्रीमिस्ट एटीट्यूड्स को इम्प्लीमेंट करें या एक्सट्रीमिस्ट एटीट्यूड्स की प्रोजेक्शन करें, क्या हमें उनके बारे में नहीं पूछना चाहिए या उनसे सवाल नहीं करने चाहिए? एब्सोल्युटली करने चाहिए। और यही चीज़ मुझे सबसे ज़्यादा जो है वो परेशान कर रही है कि हम ये सवाल क्यों नहीं कर सके या हमारे लोग जो थे वो ये सवाल क्यों नहीं कर सके।
हमने ये तो मुनासिब समझा है। और वो कई जगहों पे ये आया जी कि वो जी छोड़ें। अब होता क्या है, मीडिया को रेटिंग्स चाहिए। अगर मीडिया उनके बारे में कोई ऐसी बात करेगा, मीडिया उनके बारे में ऐसा कुछ बोलेगा, मीडिया उनके बारे में ऐसा कोई रुझान रखेगा, तो हो सकता है कि लोग मीडिया देखें ही ना, या उस मीडिया को बाइकआउट कर दिया जाए, या उस मीडिया के बारे में ये कहा जाए कि देखो ये बाहर से आए हुए गेस्ट के साथ बदतमीज़ी कर रहे हैं। हमने ये तो महसूस कर लिया है कि करोड़ों लोग जो हैं, करोड़ों लोग, करोड़ों लोग, हमने ये ये पसंद हमने कर लिया है कि करोड़ों लोग जो हैं उन तक एक जो एक ऐसे शख्स जिसके नज़रियात जो हैं वो थोड़े से हार्ड लाइनर हैं, उनका उसका मौक़िफ़ जाना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से क्या कुछ होना चाहिए हमने नहीं पूछा। मैं तो मैं तो इस चीज़ ये मैं तो ये सवाल करना चाहता हूँ। मेरा सवाल पाकिस्तान के मीडिया से है कि मीडिया क्यों उनको इतनी प्रोजेक्शन कर रहा है, क्यों मीडिया उनको इतना ज़्यादा प्रमोट कर रहे हैं, मीडिया को इससे क्या मिलेगा सिवाय। और देखें, एक तरफ हम ये कह रहे हैं जी कि हमारी फ़ौज की इतनी कुर्बानी है, अवाम की इतनी कुर्बानी है, पुलिस की इतनी कुर्बानी है, मुआशरे में ये हो गया, और दूसरी तरफ आप ऐसे शख्स को लेके आते हैं तो लोग सवाल तो करें। So I am not a fan of Mister Zakir Naik, I do not support his ideology, but I have every right to explain and tell people that कि हमें ऐसे लोगों को डिस्करेज करना चाहिए। वो जो कह रहे हैं, जहाँ कह रहे हैं, मैं मैं उनको फॉलो नहीं कर रहा। वो मलेशिया में हैं, उन्होंने इंडिया में क्या किया है, वो उनका उनके साथ मसला है। मुझे जो प्रॉब्लम है वो मेरा है कि मेरी अवाम, मेरे लोग, मेरे पाकिस्तानी जो ऑलरेडी दहशतगर्द जमातों और एक्सट्रीमिस्ट माइंडसेट के हाथों यरगमाल बने हुए हैं। कभी रियासत पाकिस्तान हम अपने पाकिस्तानियों पर तजर्बे करती है, कभी हम सऊदी और अमेरिकन मनी के साथ पाकिस्तान के अंदर मदरसे बनाते हैं, कभी उन मदरसों में हम लोगों को बुलाते हैं, कभी हम यूनिवर्सिटी ऑफ नेब्रास्का से हम करिकुलम इंपोर्ट करते हैं ताकि वो करिकुलम पाकिस्तान के यंग लड़के लड़कियों को पढ़ाया जाए, उनको जहादी बनाया जाए और उनको सोवियत यूनियन के ऊपर अनलिश कर दिया जाए। कभी हम वो करते हैं, कभी हम इस तरह के पैंट कोट टाई लगाए बाबुओं को बुलाते हैं और कहते हैं कि जाओ पाकिस्तान की जो लड़कियां उनकी बेहुरमती करो, उनको इग्नोर करो, उनके सर पे हाथ ना रखो, उनको अवार्ड ना दो। कभी हम ये करते हैं। मतलब हम एक हार्ड इस्लाम से Soft इस्लाम की तरफ हैं। मतलब हमने अपनी चेहरा बदला है, हमने अपना एक चेहरा बदला है। ये ये तो कोई तरीक़ाकार ना हुआ। हम कब तक अपनी आवाम के ऊपर तजर्बे करते रहेंगे? हम कब तक अपनी आवाम को कंफ्यूज करते रहेंगे? ये जो पिछले 20 साल हैं जिसमें आपने काइनेटिक वॉरफेयर लड़ी, ये मौका था डी रेडिकलाइज करने का सोसाइटी को। लेकिन क्योंकि हमारी टॉप लेवल पे जो पॉलिटिकल और बाकी जो स्टेक होल्डर्स हैं वो क्लियर नहीं है, वो कंफ्यूज हैं, तो डेफिनेटली फिर ऐसा ही होना था। जो हुआ, जो हो रहा है, जो होगा, यही होगा, और क्या होना है।
मुझे तो कोई ऐसी उम्मीद नहीं है, मुझे कोई ऐसा यकीन नहीं है कि पाकिस्तान की जो सूरत हाल है वो बेहतर होगी। मैं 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 इसमें बड़ा वो क्लियर हूँ। ऊपर से देखें इस वक्त पाकिस्तान के अंदर मलेशिया के वज़ीर आज़म आए हुए हैं।
चलिए छोड़िए, अब बात हो गई ख़त्म, मुद्दा अब दूसरा हो गया। अब मुझे इस पे कई सारी चीज़ें समझ में आ रही हैं, पता नहीं पाकिस्तानियों की बातें कितनी समझ में आएंगी जो मैं करने वाला हूँ। पहली चीज़ जो आ रही है, जाकिर नाइक के ज़रिए पाकिस्तानी आर्मी कई शिकार करने वाली, ऐसा मुझे दिख रहा है। अब पता नहीं क्यों मेरा एनालिटिकल माइंड जो है आ, वो इस तरफ इशारा कर रहा है। अब ये बात कितनी सच्ची होगी मुझे नहीं पता, बट मुझे अभी ये बातें, मैं जब कैनवस खोल रहा हूं ना तो मुझे ये बातें नजर आ रही हैं। पाकिस्तान में टीएलपी और बाकी लोगों का जिस तरह से प्रभाव बढ़ने लगा है, वो आर्मी को भी अब नहीं मानते हैं। धीरे धीरे आर्मी को लगने लगा है कि धीरे धीरे ये लोग ऐसा कर देंगे कि आर्मी का डर खत्म हो जाएगा इनके अंदर से, मौलवियों के पास ताकत आ जाएगी। तो चूंकि इस्लाम और पब्लिक जब दोनों एक साथ मौलवियों के साथ आ जाएंगे टीएलपी टाइप में, तो टीएलपी का मौलवी जो है, जो मेन है साद रिजवी और जो भी है, बहुत पावरफुल हो जाएगा। और जब वो पावरफुल हो जाएगा तो फिर किसी को मानने से इनकार कर देगा। तो पहला जो मुझे एनालिटिक्स समझ में आ रही है बात, जो मैं एनालाइज कर पा रहा हूं, ये मुझे नहीं पता कि ये बात कितनी सच्ची होगी झूठी होगी, ये तो भविष्य बताएगा। कोशिश ये है कि उनके प्रभाव को कम किया जाए, जाकिर नाइक को एज ए हीरो पेश किया जाए। और जाकिर नाइक, चूंकि जाकिर नाइक की अपनी नीड्स हैं, उसे भारत से बचना है, उसे पनाह चाहिए, कल को मलेशिया से उसे अगर प्रत्यर्पण कर दिया गया तो दिक्कत हो जाएगी, तो उसे उसे जगह चाहिए और पाकिस्तान वो जगह प्रोवाइड कराएगा। और इसके एवज में पाकिस्तानी आर्मी उससे ये काम कराएगी, चूंकि ये पॉपुलर है, ये पॉपुलर है मुसलमानों में और जबान भी एक जैसी है, तो ये आदमी उस मौलवी ब्रिगेड को रिप्लेस करेगा जो अब अनकंट्रोल्ड होते जा रहे हैं, पाकिस्तानी आर्मी और सरकार के कंट्रोल में नहीं आ रहे हैं, जो अपनी एक खुद मुख्तारी साबित करना चाहते हैं। तो जाकिर नायक को लाकर उस मौलवी ब्रिगेड को या उस पावर को कम करने की कोशिश की जाएगी, उसके बदले में एक पैरेलल पावर खड़ी की जाएगी। ये एक बेसिक पॉलिटिक्स है, किसी ताकतवर होते शख्स को, देश को, किसी भी चीज को कम करने के लिए उसके बराबर एक बंदा खड़ा करना शुरू कर दो। तो जाकिर नाइक को उसके बराबर खड़ा किया जाएगा। इसीलिए मीडिया हीरो बना रहा है, इसीलिए पीएम मिल रहे हैं और कल को हो सकता है आसिम मुनीर भी मिल रहे हैं। तो पहला मेरा पॉइंट, तो comment करके बताइए क्या आप इस बात से अग्री करते हैं जो मैंने एनालिटिक्स एनालाइज किया है, जो मैं एनालिसिस दे रहा हूं, क्या आप इससे अग्री करते हैं? ये पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट है मेरा बड़ा जबरदस्त है, अब मुझे नहीं लगता कि आप लोग इस पर भरोसा करेंगे। मैं अगर कहूं कि इसकी क्या गारंटी है कि जाकिर नायक भारत का एजेंट ना हो, इसकी क्या गारंटी है? अब आप कहेंगे कि यार ये आप कैसी बातें कर रहे हैं। मैं बताता हूं, आप जरा बहुत लंबा सोचिए। पाकिस्तान का पीएम इस बंदे से मिल रहा है, पाकिस्तान के पावर एलीट में इसकी एंट्री हो गई है, पाकिस्तान के लोग इस पर भरोसा करते हैं, है ये इंडियन, इसने हर वो काम किया जिससे हिंदू चिढ़े, जिससे इंडियन चिढ़े, जिससे ये हो। पाकिस्तान को इससे अच्छा सुटेबल आदमी कोई मिलेगा? किसी एक पाकिस्तानी को रत्ती भर भी जाकिर नाइक पर शक नहीं होगा। वो तो कहेगा नहीं नहीं जाकिर नाइक पर तो शक करना, अरे भाई साहब बिल्कुल हो ही नहीं सकता। किसी एजेंट की सबसे बड़ी खूबसूरती क्या होती है कि दुश्मन के घर में उसके ऊपर कोई शक भी ना कर पाए, सोचे भी नहीं। आप मेरा पॉइंट समझिए, मुझे नहीं पता कि ये सही है गलत है जो भी है व्हाटएवर, लेकिन ये मेरे दिमाग में आ रहा है कि भारत का एक एजेंट, इससे अच्छा एजेंट और कौन हो सकता है जिसमें पाकिस्तान के लोग आंख मूंद कर विश्वास करने लगे और उसकी एक्सेस पहुंच जाए अंदर तक, आर्मी तक, सरकार तक। कितनी बड़ी कामयाबी है। सोचो इस बारे में जो मैं कह रहा हूं। किसी भी एजेंट के लिए सबसे बड़ी बात होती है भरोसा कायम करना, भरोसा जीतना, और जाकिर नाइक के पास वो भरोसा है। तो इसकी क्या गारंटी है कि जाकिर नाइक को शुरू से इस बात की ट्रेनिंग दी गई, ये सब करने के लिए उकसाया गया, उसके बाद उसे भारत का दुश्मन बनाया गया, उसके बाद उसको भगाया गया, मलेशिया में जाकर पनाह दी गई, मलेशिया से वो पाकिस्तान गया है। ये सब किसी एक बड़े प्लान का हिस्सा हो। सुनने में ये फिल्मी कहानी लगती है, वो राजी टाइप की भी कहानी थी ना, वो भी तो एक सच्ची घटना पर थी। कितनी बड़ी प्लानिंग थी। मैं फिल्म की बात नहीं कर रहा, जिस लेकिन जिस किताब के ऊपर फिल्म बनी उस किताब को आप पढ़िएगा तो आपको समझ में आएगा कितनी बड़ी प्लानिंग थी, है कि नहीं? तो क्या पता ये भी वैसी ही प्लानिंग हो। आप देखो ना, पाकिस्तान पाकिस्तानियों को इन पर यकीन नहीं करने की एक भी वजह नहीं, क्योंकि जाकिर नाइक इस वक्त भारत का सबसे बड़ा दुश्मन बना हुआ है। खैर ये तो मतलब थ्योरीज हैं, वैसी हैं, मतलब ऐसी हैं बातें जो दिमाग में आई मैंने बोल दी। comment करके आप बताएं आप क्या कहते हैं। जल्दी मिलता हूं एक और वीडियो के साथ। शायद चीमा जी इसलिए चिंतित हो रहे हैं कि कहीं अगर वो भारत का एजेंट निकला तो, खुलकर कह नहीं पा रहे, लेकिन कहीं वो भारत का एजेंट निकला तो, जो बार बार वो नेशनल सिक्योरिटी की बात लेकर आ रहे थे ना, वो इसीलिए लेकर आ रहे।
कमेंट जरूर करिए, वीडियो को फैलाइए। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद। तो अगर आप चाहते हैं मुझसे बात करना, मुझसे कोई सवाल पूछना, तो Fancall पर आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। Fancall में ये सुविधा है कि आप अपने हिसाब से वहां पर जाकर टाइम स्लॉट बुक कर सकते हैं कि आपको फलाने दिन मुझसे बात करनी है, फलाने टाइम पे मुझसे बात करनी है। लेकिन ये भी बता दूं कि ये पेड सर्विस है।